आप सभी को जय मसी की, दबाइबल पुष्ण में आपका स्वागत है, हमारा आज का वचन है, अयूब की पुस्तक, ग्यारवा अथ्याए तब नामाती सोपर ने कहा, बहुत से बाते जो कही गई हैं, क्या उनका उत्तर देना ना चाहिए, क्या बकवादी मनुष्य धर्मी ठहराया जाए, क्या तेरे बड़े बोल के कारण लोग चुप रहें, और जब तु ठटा करता है, तो क्या कोई तुझे लज्जित न करें, तु तो यह कहता है, मेरा सिध्धान्त शुद्ध है, और मैं परमेश्वर की दृष्टी में पवित्र हूँ, परन तु भला हो, कि परमेश्वर स्वायम बाते करें, और तेरे विरुद्ध मुह खोले, और तुझ पर बुद्धी की गुप्त बाते प्रकट करें, क्या उनक शक्तिमान का मर्म पूरी रिती से जान सकता है? वह आकार सा उचा है, तु क्या कर सकता है? वह अधोलोग से गहरा है, तु क्या समझ सकता है? उसकी माप पृत्वी से भी लंबी है, और समुद्र से चौड़ी है, यदि परमेश्वर बीच से गुजरे, बंदी बना ले और अधालत में बुलाए, तो कौन उसको रोक सकता है? क्योंकि वह पाखंडी मनुष्यों का भेद जानता है, और अनर्थ काम को देख कर क्या वह उस पर ध्यान न देगा? परन्तु मनुष्य छूचा और निर्बुध्धी होता है, क्योंकि मनुष्य जन्म ही से जंगली गधह के बच्चे के समान होता है? यदि तू अपना मन शुद्ध करे और इश्वर की और अपने हाथ फैलाए, और जो कोई अनर्थ काम तुझ से होता हो, उसे दूर करे, और अपने डेरों में कोई कुटिलता न रहने दे, तब तू निश्य अपना मुह निश्कलंक दिखा और तू स्थिर होकर कभी न डरेगा, तब तू अपना दुख भूल जाएगा, तू उसे उस पानी के समान स्मरन करेगा जो बह गया हो, और तेरा जीवन दो पहर से भी अधिक प्रकाश मान होगा, और चाहे अंधेरा भी हो, तो भी वह भोर सा हो जाएगा, तुझे आशा ह इस कारण तू निर्भाय रहेगा, और अपने चारों और देख देख कर तू निर्भाय विश्राम कर सकेगा, जब तू लेटेगा, तब कोई तुझे डराएगा नहीं, और बहुत तेरे तुझे प्रसन करने का यत्न करेंगे, परन तु दुष्ट लोगों की आखे परन स्थान न मिलेगा और उनकी आशा यही होगी कि प्राण निकल जाए